हेलो स्टूडेंट्स, ये datascience BCA data science last year का क्वेश्चन पेपर है जो YMCA में आया था मैथमेटिक्स का। यहाँ पर uh, पूरा क्वेश्चन पेपर टू पार्ट्स में डिवाइड है, part A and part B. हम सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे वन बाय वन। अभी मैं आज के इस लेक्चर में सिर्फ ये जो मेरे सामने पार्ट ए के तीन क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं, क्वेश्चन नंबर एक के तीन पार्ट, इनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम इससे आगे वाले पार्ट्स को सॉल्व करेंगे। अगर हम अदरवाइज मैं यहाँ सारे सॉल्व करूँगा तो ये बहुत लेंदी हो जाएगा लेक्चर, बहुत लेंदी वीडियो हो जाएगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। देखो पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि स्टेट कैले हैमिल्टन थ्योरम। तो कैले हैमिल्टन थ्योरम क्या है भाई? कैले हैमिल्टन थ्योरम कुछ नहीं है, मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही। अगर मैं यहाँ लिखूँ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन लिखते हैं किसका, पार्ट ए का सॉल्यूशन करते हैं, पार्ट ए। तो क्वेश्चन नंबर वन का part A, okay, state Cayley Hamilton theorem. Cayley Hamilton theorem जैसे इतना कहती है कि कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है वो अपने करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। तो क्या इसका आंसर होना चाहिए कि every square matrix, every square matrix satisfy satisfy its characteristic equation. कोई भी जो हमारा ये स्क्वायर मैट्रिक्स होता है वो सेटिस्फाई करता है अपने करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को, ठीक है। बस इतना सा स्टेटमेंट है कैले हैमिल्टन का। ये स्टेटमेंट कैले हैमिल्टन ने बताया है कि कोई भी करेक्टर, कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स अपने करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। अभी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या है ये भी मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी आपको। जैसे कोई मैट्रिक्स ए है हमारे पास, तो A minus lambda I, A minus lambda I का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो, ये कहलाता है करेक्टरिस्टिक इक्वेशन। ओके, जैसे मान लिया मेरे पास कोई मैट्रिक्स है यहाँ पर ए इक्वल टू सपोज हम कोई मैट्रिक्स ले लेते हैं थ्री क्रॉस थ्री का। ये कोई थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, मतलब इसमें तीन रोज हैं और तीन ही कॉलम है। तो जब हम इस A minus lambda I find करेंगे, मतलब लैम्डा कोई मान लेते हैं कोई आइगन वैल्यू है इसकी, तो ए में से lambda into I, I is the identity matrix, इसको माइनस करेंगे और फिर उनका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे तो हमारे पास कोई क्यूबिक इक्वेशन आ जाएगी, तीन पावर की इक्वेशन कुछ ऐसे आ जाएगी, लैम्डा की पावर थ्री plus A into lambda square plus suppose B into lambda plus C equal to zero. इस टाइप की कोई इक्वेशन मिलेगी एक, जब हम इसे सॉल्व करेंगे ए माइनस लैम्डा आई का का डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो। ये करेक्टरिस्टिक इक्वेशन मिल गई। अब केल हैमिल्टन ने ये कहा कि ये जो मैट्रिक्स था हमारा ये इसको सेटिस्फाई करेगा, मतलब कि अगर हम लैम्डा की जगह पे ए को पुट कर दें तो ये हो जाएगा A cube plus small a into A square plus small b into A plus C into I, identity matrix. और इतना करने के बाद जब इसे ऐड करेंगे, कैलकुलेट करने के बाद, मतलब आपने ए को तीन बार मल्टीप्लाई किया तो ए की पावर थ्री मिल गया, फिर ए को स्क्वायर किया, फिर ए किया, और इन सबको ऐड करने के बाद हमें मिलना चाहिए बिग ज़ीरो, मतलब ज़ीरो मैट्रिक्स। तो इसका मतलब ये हो गया कि हमने जो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन था जब उसमें ए को पुट किया तो उस ए ने इस करेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया। ठीक है, every characteristic equation satisfy, every square matrix satisfy its characteristic equation, इतना सा ये स्टेटमेंट है। ओके, तो बस इतना सा ये यही इसका आंसर है। एक नंबर का क्वेश्चन था, इतना ही आपको इसमें लिखना है। सेकंड देखो क्या है भाई, सेकंड में कह रहा है कि show that the given matrix A equal to two I two plus I by three, two I by three, two I by three, two minus I by three is unitary matrix. अच्छा ये यूनिटरी है, ये आपको शो करना है, मतलब प्रूफ करना है। चलिए इसको लिखते हैं पहले हम। क्या मैट्रिक्स था भाई, ए इक्वल टू ये, ओके। तो चलिए मैं इसको मैट्रिक्स को लिखता हूँ। यहाँ पर एक मैट्रिक्स गिवन है हमारे पास ए इक्वल टू कुछ इस टाइप से two minus I by three और यहाँ पर कितना है टू आई बाई थ्री, यही है ना, two I by three, okay. अच्छा यहाँ प्लस था और यहाँ पर है ये प्लस साइन है, यहाँ पर यहाँ पर है टू आई बाई थ्री और यहाँ पर है two minus I upon three. ये कोई मैट्रिक्स गिवन है और ये कह रहा है कि ये शो करो कि ये यूनिटरी होगा। अब यूनिटरी मैट्रिक्स क्या होता है, कोई मैट्रिक्स यूनिटरी मैट्रिक्स होता है अगर ए की power theta into A equal to identity matrix के आ जाए। तो एक लाइन लिख लो यहाँ पर यूनिटरी मैट्रिक्स के लिए, यूनिटरी मैट्रिक्स क्या होता है भाई, इफ ऐसे लिख लो, a matrix is said to be unitary matrix if ए की power theta into A equal to identity के आ जाए तो हम कहला हम कहते हैं कि ये यूनिटरी मैट्रिक्स है, ए जो है यूनिटरी मैट्रिक्स है। अब ए की पावर थीटा क्या है, ये हम ऐसे ए की पावर थीटा को कुछ बुक्स में ए की ए की पावर स्टार भी लिखते हैं, ठीक है। ये होता क्या है, कोई मैट्रिक्स ए गिवन है उसके कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज करेंगे। कॉन्जुगेट के ट्रांसपोज को हम ए की पावर थीटा से डिनोट करते हैं या फिर ए की पावर स्टार से डिनोट करते हैं। ओके, चलिए, तो ये मैट्रिक्स हमारे पास था गिवन। हम क्या करेंगे, पहले ए की पावर थीटा फाइंड करेंगे, फिर ए का मल्टीप्लाई करेंगे उसमें, और फिर हम देखेंगे कि क्या ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनता है या नहीं बनता है। तो जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो कि वन बाई ये थ्री थ्री आ रहा सबके नीचे, तो वन बाई थ्री कॉमन निकाल दो यहाँ से, तो ये मैट्रिक्स थोड़ा इजी हो जाएगा लिखने में, अदरवाइज तो कोई ज़रूरत नहीं है इस बात इसके बाहर कॉमन लेने की। हम इसमें कॉमन ले दिए वन बाई थ्री, क्योंकि ये अब टू प्लस आई हो रह जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर टू आई, यहाँ पर टू आई और यहाँ पर टू माइनस आई, ये इतना रह जाएगा सिर्फ। ओके, चलिए अब क्या करना है हमें, ए की पावर थीटा फाइंड करना है पहले। सो ए की पावर थीटा फाइंड करने के लिए पहले हमें ए कॉन्जुगेट फाइंड करना पड़ेगा, फिर उसका ट्रांसपोज कर देंगे। तो इसका कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा भाई, ये वन बाई थ्री तो एज इट इज रहेगा। कॉन्जुगेट क्या होता है, जो भी हमारी ये कॉम्प्लेक्स एंट्रीज होती हैं जहाँ पर आयोटा आता है, ठीक है, उसमें आयोटा वाले पार्ट को पॉजिटिव को निगेटिव या निगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देता है। तो जैसे टू प्लस आई है, जब इसके ऊपर हमने बार लगाया तो हम इसे लिखेंगे टू माइनस आयोटा, ये टू आई लिखा है तो ये हो जाएगा माइनस के टू आई, ओके, क्योंकि आई की जगह माइनस आई लिख दिया बेसिकली कॉन्जुगेट में हमने, इसलिए माइनस आई यहाँ बाहर लगा दिया। ये भी हो जाएगा माइनस के टू आई और ये हो जाएगा टू प्लस आयोटा, ये हो गया इतना। ओके, अब क्या करना है आपको, ए की पावर थीटा फाइंड करने के लिए जो कुछ भी ये ए आया है, ए का कॉन्जुगेट आया है, इसका ट्रांसपोज कर दो, मतलब रो को कॉलम बना दो इसके। तो चलें भाई बनाते हैं कॉलम। ये टू माइनस आई है और ये यहाँ पर आ जाएगा माइनस के टू आई, और ये माइनस के टू आई यहाँ पर चले जाएगा, और ये तो यहाँ पर एज इट इज ही रहेगा टू प्लस आयोटा। ओके, ये किया हमने। अच्छा, ये वन बाई थ्री भी यहाँ पर चल रहा है बाहर, वन बाई थ्री। तो क्या हुआ, जो हमारे पास ए की पावर ये कॉन्जुगेट था, इसका ट्रांसपोज किया, ट्रांसपोज करने के बाद ये मिल गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको ए की पावर थीटा में ए से मल्टीप्लाई करना है, और फिर मल्टीप्लाई करने के बाद देखो कि, कि वो आता क्या है। चलिए भाई नेक्स्ट पेज पे करते हैं हम। ए की पावर थीटा में ए से मल्टीप्लाई करते हैं। सबसे पहले हम, अच्छा ए की पावर थीटा में आप देख रहे हो यहाँ पर कितना आ रहा है, वन बाई थ्री, और ए जो है हमारे पास ये वाला मैट्रिक्स ए है, उसमें भी वन बाई थ्री आ रहा, तो one by three into one by three, तो सबसे पहले तो मुझे लिख देना चाहिए वन बाई नाइन।
Okay, one by three दोनों में आ रहा है। अब यहाँ पर पहले ए की पावर थीटा की वैल्यूज पुट करते हैं, वो कितनी है, two minus i, two minus iota, minus iota, minus iota, two iota, और यहाँ पर है टू प्लस आयोटा। ये है हमारे पास ए की पावर थीटा की वैल्यू, ये देखो यहाँ पर। और ए क्या है, टू प्लस आई, सारे पॉजिटिव है मतलब, तो ये है हमारे पास यहाँ पर two plus iota, two iota, two iota और टू प्लस आयोटा, ये हो गया। नहीं नहीं, यहाँ माइनस होगा, ओरिजिनल में यहाँ पर हमारे पास माइनस है। ए मैट्रिक्स जो है वो ये है, एक बार देख लेते हैं दोबारा से। अच्छा, टू प्लस आयोटा यहाँ पर है, टू माइनस आयोटा यहाँ पर है, और इसमें यहाँ पर ये हो गया। अच्छा, यहाँ पर टू प्लस है और टू माइनस है, यहाँ पर टू प्लस आयोटा है और यहाँ पर टू माइनस आयोटा है, टू माइनस आयोटा ये है। हम दोनों को मल्टीप्लाई किया वन बाई नाइन आई। अब मल्टीप्लाई करो ज़रा इनका, टू क्रॉस टू के मैट्रिक्स है, तो वन बाई नाइन, देखो भाई फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो टू माइनस आयोटा का मल्टीप्लाई करेंगे टू प्लस आयोटा के साथ में। पहले फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम कर रहे हैं, इसका मल्टीप्लाई इधर प्लस इसका मल्टीप्लाई इधर, प्लस करने के बाद माइनस के टू आई का मल्टीप्लाई प्लस के टू आई के साथ। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का फिनिश हो गया मामला। अब first row second column, first row second column, so two minus iota का मल्टीप्लाई टू आयोटा के साथ में, फिर प्लस साइन लगा करके माइनस के टू आयोटा का मल्टीप्लाई टू माइनस आयोटा के साथ में। First row first column, first row second column, ये फिनिश हो गया। अब चलते हैं सेकंड रो फर्स्ट कॉलम पर। सो माइनस के टू आयोटा इंटू इसका इधर यहाँ मल्टीप्लाई करना है टू प्लस आयोटा में, और इसका मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे तो प्लस साइन लगाने के बाद टू प्लस आयोटा और two iota. Okay, second row first column हो चुका है। अब सेकंड रो सेकंड कॉलम, मतलब इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर और इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर। सो ये हो जाएगा माइनस के two iota into two iota plus टू प्लस आयोटा और यहाँ पर आ जाएगा टू माइनस आयोटा। हम इस ब्रैकेट को कर देते हैं क्लोज। ओके जी, चलो अब इसे कैलकुलेट करके देखते हैं। तो ये वन बाई नाइन तो बाहर है, इसका तो कोई रोल नहीं है अभी। अब आपको एक बात ये पता होनी चाहिए कि आयोटा का स्क्वायर जो होता है वो माइनस वन के बराबर होता है। ओके, तो आप ये देखो, ये है A square A minus B A plus B, तो ये हो जाएगा A square minus B square का फॉर्मूला। ठीक है, क्योंकि ये होता है हमारे पास A square minus B square equal to bracket में ए माइनस बी, दूसरे ब्रैकेट में ए प्लस बी, इतना तो सभी को पता होगा। ओके, तो ये कितना हो जाएगा, टू का स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर माइनस के आयोटा का स्क्वायर। ओके, यहाँ तक, फिर प्लस, अब ये देखो फोर, टू का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस फोर, ये प्लस साइन लगाने के बाद ये हो गया माइनस फोर इंटू आयोटा का आई के साथ में तो आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है जी, अब देखो इधर आते हैं, आ, ये देखो two minus iota into two iota और यहाँ टू माइनस आयोटा माइनस के टू आयोटा, मतलब कि ये पूरा का पूरा इससे हो गया कैंसिल, यहाँ आ गया जीरो। ओके, अब ये देखो ये two plus iota into two iota और ये two plus iota into minus two iota, मतलब ये भी पूरा कैंसिल हो गया इससे, ये पूरा कैंसिल हो गया तो यहाँ पर आ गया जीरो। अब सेम इसको देखो आप, तो यहाँ पे तो हम जीरो लिख सकते हैं और यहाँ पर भी जीरो लिख सकते हैं, और यहाँ देखो अब टू का मल्टीप्लाई टू से करेंगे फोर और तो माइनस के फोर इंटू आयोटा का स्क्वायर करेंगे तो वो हो जाएगा माइनस वन। ठीक है, तो minus four into minus one मतलब प्लस फोर और प्लस सेम यहाँ पर फोर का स्क्वायर हो जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर और माइनस के आयोटा का स्क्वायर करेंगे यहाँ पर फिर से, तो देखो आयोटा का स्क्वायर में कितना होता है माइनस वन, तो माइनस वन और प्लस फोर तो कितना हो जाएगा भाई, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा फाइव और ये आई स्क्वायर करेंगे minus one, minus one into four कितना प्लस फोर, तो फाइव प्लस फोर कितना हो जाएगा नाइन, यहाँ जीरो, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर भी सेम नाइन हो जाएगा। तो ये आ गया वन बाई नाइन बाहर है और ब्रैक मैट्रिक्स के अंदर आ गया हमारे पास यहाँ पर नाइन, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो और यहाँ पर भी नाइन, ये आ चुका है। ओके, अब इस नाइन से अगर हम इसे डिवाइड कर दें, नाइन से अगर हम डिवाइड कर दें तो कितना रह जाएगा भाई ये, चलो नेक्स्ट पेज पे करते हैं इसको डिवाइड, ये रह जाएगा इक्वल टू नाइन से डिवाइड कर देंगे अंदर तो यहाँ रह जाएगा वन, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो और यहाँ पर भी वन। ओके, इम्प्लाइज that, इसका मतलब क्या हो गया, ये किसके बराबर चल रहा है, ये चल रहा है ए की पावर थीटा into a के बराबर। सो, क्या मिला आपको? आपको मिला है कि ए की power theta into a equal to identity, यही हमें चाहिए था। अगर ये मिल जाता है तो हम कहते हैं कि जो हमारा मैट्रिक्स ए है वो हमारा यूनिटरी मैट्रिक्स है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, हेंस प्रूव्ड। ओके, तो इस तरह से हमें इसको सॉल्व करना था। बहुत इजी है। अगर आपको बेसिक डेफिनेशन पता है यूनिटरी मैट्रिक्स की तो बस ए की पावर थीटा इंटू ए करेंगे तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें मिल जाएगा। हम लिख देंगे कि इसका मतलब ये है कि हमारा गिवन मैट्रिक्स जो है वो यूनिटरी मैट्रिक्स है। ठीक है जी, चलो अब हम तीसरा पार्ट देखते हैं इसका। तीसरा पार्ट क्या लिखा है भाई? ये लिखा है y equal to e to the power a x sine a x sine x, then prove that y two minus two a y one plus a square plus b square y equal to zero. अच्छा, एक बात ध्यान देने की यहाँ पर ये है पहले कि ये जो लिखा है ना, ये ये y equal to e की पावर ए एक्स, ये साइन एक्स नहीं है भाई, ये साइन बी एक्स है, यहाँ मिसप्रिंटिंग है, ये लिखा है साइन बी एक्स। ओके, और तो फिर ये प्रूफ करना है आपको। चलो देखते हैं इसको, क्वेश्चन को लिखते हैं पहले, y equal to ए की पावर x। ओके, चलो भाई यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं इसको सॉल्यूशन। क्वेश्चन है आपके पास तीसरा, फर्स्ट का सी पार्ट, मतलब ठीक है, फर्स्ट का सी पार्ट हो गया ये सी पार्ट। ये है हमारे पास if y equal to e to the power a x sine b x, ये गिवन है, देन आपको ये प्रूव करना है y two minus two a y one और क्या था भाई, two a y one, two a y one plus a square plus b square into y equal to zero. Okay, two a y one plus a square plus b square बाहर y इक्वल टू ज़ीरो, ये आपको प्रूफ करना है। अब मैं आपको बता चुका हूं कि y2 का मतलब क्या होता है, दो बार डेरिवेटिव, y1 का मतलब है एक बार डेरिवेटिव। ओके, तो आ, क्या है बेसिकली हमें ये पता होना चाहिए कि जो y2 होता है ना, y2 इसका मतलब है कि दो बार डिफरेंशिएशन करना, y डबल डैश से भी डिनोट करते हैं इसको, इसका मतलब है d square y upon d x square. ठीक है, और y1 का मतलब होता है एक बार डिफरेंशिएशन, इसको y डैश भी लिख सकते हैं या dy upon D x भी लिख सकते हैं। ओके, चलो तो हम स्टार्ट करते हैं अब। तो y इक्वल टू ये गिवन है, सबसे पहले हम y1 फाइंड करेंगे। तो y इक्वल टू क्या गिवन है, e to the power a x sine b x, so implies that y one कितना हो जाएगा भाई, y1 हो जाएगा, आ, इसमें एक को फर्स्ट मान लेते हैं, एक को सेकंड टर्म मान लेते हैं।
मान लेते हैं ये फर्स्ट है, क्योंकि आप देख रहे हैं मल्टीप्लाई हो रहे हैं दो टर्म, दोनों फंक्शन ऑफ एक्स हैं, ई की पावर एक्स एक फंक्शन है, साइन बी एक्स दूसरा फंक्शन है, दो फंक्शन का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसका मतलब यहाँ प्रोडक्ट रूल लगेगा। ओके, डिफरेंशिएशन का प्रोडक्ट रूल। तो वाई वन कितना हो जाएगा, वाई वन मतलब first derivative, first term as it is, second का डिफरेंशिएशन। तो मान लेते हैं sine b x as it is और ई की पावर ए एक्स का करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ लिख देते हैं ई की power a x into a, a की पावर एक्स का ई की पावर एक्स का ई की पावर ए एक्स हो गया, फिर ए एक्स का भी करेंगे तो कितना आएगा ए, वो मैं ए यहाँ स्टार्टिंग में लिख देता हूँ, ठीक है। First term as it is, second का differentiation plus second term as it is, अब के ई की power a x as it is लिख लो और साइन का हो जाएगा कॉस, कॉस बी एक्स, लेकिन फिर बी का भी करना, इसका करेंगे ना, बी एक्स का भी करेंगे फिर, तो फिर ये आ जाएगा बी स्टार्टिंग। ये हो गया ये हमारा वाई वन। अगर आप ध्यान से एक चीज़ देखो यहाँ पे, तो ये जो कुछ है ये लिखा हुआ ई की power a x sine b x, तो ये तो वाई लिखा हुआ है बेसिकली। तो मैं यहाँ पर अगर इसको पहले एक लाइन में और लिख दूँ, y one equal to a e की पावर ए एक्स, अभी मैं एज इट इज ही लिख रहे हैं, बस आगे पीछे करके लिख रहे हैं ताकि ये आपको क्लियर नज़र आने लगे कि ये बेसिकली वाई ही लिखा हुआ है, प्लस ये बी को मैं बाहर लिख देता हूँ, ई की पावर ए एक्स और कॉस बी एक्स, ठीक है जी। अब आप ध्यान दो ज़रा, ये क्या हो रहा है, y one equal to a, ये जो है कुछ, ये जो कुछ लिखा है ये तो वाई लिखा हुआ है ना, वाई, इसकी जगह मैं वाई लिख दूं, इसकी जगह लिख दो जी y plus b e to the power a x cos b x. Okay, इसको हम इक्वेशन वन नाम लिख लेते हैं। चलो भाई, अब मैं इस इक्वेशन वन को नेक्स्ट पेज पे लिखता हूँ पहले समझाने के लिए। सो, uh, कितना है, y one equal to, y one equal to है ए वाई, ए वाई और आगे है हमारे पास प्लस के बी ई की पावर ए एक्स, प्लस में है बी ई की power a x cos b x, ठीक है, इतना हो गया। अब मैं इसको अगर इधर ले आऊँ उठा करके तो ये हो जाएगा y one minus a y equal to b e to the power a x cos b x. Okay, अब हम इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करते हैं। जब हम वाई वन को एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये तो बन जाएगा वाई टू, मतलब वाई वन था, एक बार डिफ्रेंशिएशन था, d y by d x लिखा था, एक बार और कर दिया उसे तो वही बन गया वाई टू, मतलब d square y upon d x square बन गया ये। माइनस ए वाई का करेंगे तो ये बन जाएगा वाई वन, एक बार डिफ्रेंशिएशन इक्वल टू बी, अब ये बी तो कांस्टेंट की तरह बाहर आ जाएगा। अब हम इसमें दोबारा से प्रोडक्ट रूल लगा देंगे इसके अंदर, इतने पार्ट में ये दो अलग अलग हैं, इसमें दोबारा से हम प्रोडक्ट रूल लगाएंगे। तो चलिए मान लेते हैं ये हमारा फर्स्ट है और ये हमारा सेकंड है, प्रोडक्ट रूल लगेगा यहाँ पर। तो first term as it is, मतलब cos b x as it is, और इसका जब करेंगे सेकंड टर्म का डिफरेंशिएशन ई की पावर ए एक्स का ई की पावर ए एक्स हो जाएगा, फिर ए एक्स का करेंगे तो यहाँ पर इंटू में ए भी आएगा, वो मैं यहाँ स्टार्टिंग में लिख देता हूँ, ठीक है। तो first term as it is, second का differentiation plus second term as it is, e की power a x as it is, और कॉस का हो जाएगा, कॉस बी एक्स का हो जाएगा माइनस के साइन बी एक्स, और फिर बी एक्स का भी करेंगे तो आ जाएगा बी, वो मैं यहाँ स्टार्टिंग में लिख देता हूँ इतना, ओके जी, इक्वल टू बी। अब ये ए, ए की पावर ए एक्स स्टार्टिंग में लिख दो, cos b x minus b e to the power a x sine b x. अब बच्चों जरा ध्यान से अगर आप देखो तो ये फिर दोबारा से वही बन गया हमारे पास, ये वैल्यू बन रही है हमारे पास किसकी, y की वैल्यू, ये हमारे पास दोबारा से y बन रहा है, इसकी जगह हम लिख सकते हैं y। और इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, अब ये देखो कि इसकी जगह पे आप क्या लिख सकते हो इतने पार्ट की जगह पर, तो देखो जरा ये है a e की power a x cos b x. यहाँ देखो ध्यान से इस वाली इक्वेशन में ये ली है, ये है हमारे पास, यहाँ से देखो b e की power a x cos b x, इसकी जगह लिखा जा सकता है वाई वन माइनस के ए वाई, इक्वेशन फर्स्ट से। अब आपको लग रहा है कि यहाँ तो ए आ रहा वहाँ बी आ रहा, तो एक बार इसमें बी को अंदर मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा ए बाहर लिख दो इसको और बी यहाँ पर लिखो, ये बी मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, ई की power a x cos b x minus के बी स्क्वायर, बी का अंदर मल्टीप्लाई हो गया, e to the power a x sine b x equal to, अब ये देखो ये बी के साथ में इतना पार्ट, इतने पार्ट की जगह पे तो आप क्या लिख सकते हो, बाई फर्स्ट से, इक्वेशन फर्स्ट से बी ई की power a x cos b x की लिख सकते हो वाई वन माइनस के ए वाई, इस ए वाई को इधर ले आए उठा करके तो ये हो जाएगा y one minus a y, तो y one minus a y लिख सकते हो इसकी जगह पर। तो ये ए तो एज इट इज इसकी जगह लिख दिया हमने y one minus a y minus के बी स्क्वायर, और यहाँ पर इसकी जगह पर आ गया वाई, ये वाई की वैल्यू है, और ये किसके बराबर चल रहा है, ये चल रहा है y two minus a y one के बराबर। ओके, चलो इस कॉर्नर में सॉल्व करते हैं, इसके बाद नेक्स्ट पेज पे जाएंगे तो फिर हमें बार बार ये रिवर्स करना पड़ेगा यहाँ पर। तो यहाँ लिख लेते हैं, ये आ गया y two minus a y one equal to a y one minus a square y one minus b square, sorry a square y और बी स्क्वायर वाई, ये वाई वन नहीं है वाई है यहाँ पर, ये आ गया, ठीक है यहाँ तक। अब हम इसको इधर ले आते हैं और इसको इधर ले आते हैं, तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा y two minus a y one minus के ए वाई वन प्लस के, इसमें से मैं वाई कॉमन निकाल दूं तो a square plus b square equal to zero. अब बस यही आपको प्रूफ करना था इसमें। एक लाइन और लिख लो, ये देखो कितना हो रहा है, ये ये हो रहा है y two minus a y one a y one two a y one plus a square plus b square y equal to zero. यही आपको प्रूफ करना था, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना था। एक नंबर का क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा लेंदी है, इसलिए एग्जाम में एक एक नंबर में भी थोड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं। ये ज़्यादा टफ नहीं है, बस ध्यान रखने की बात यह है कि स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करते जाना है। एक, एक मेथड इसका और भी पॉसिबल है, एक मेथड इसका और भी पॉसिबल है कि आप इसमें पहले, जैसे आप देख रहे हैं y इक्वल टू ई की power a x sine b x given है और यहाँ पर ये कुछ गिवन है, तो एक बार हम इसको एक बार डेरिवेटिव करें, मतलब वाई वन फाइंड करें, फिर दोबारा डेरिवेटिव करें, वाई टू फाइंड करें, और उस वाई वन वाई टू की वैल्यू यहाँ पुट कर दें, वाई टू की वैल्यू यहाँ पर, वाई वन की वैल्यू यहाँ पर, वाई की वैल्यू यहाँ पर, उससे भी इसका आंसर आ जाएगा, मतलब ये इक्वल टू जीरो आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि इक्वल टू जीरो ही हमें प्रूफ करना है, उससे भी आ सकता है, उस तरह करेंगे लेकिन वो बहुत लेंथी हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर ये शॉर्ट एक जहाँ पर y बनता रहा वाई वन बनता रहा उनको पुट करते चले गए साथ साथ, इस तरह इतना करने पे भी ये इतना लेंथी क्वेश्चन हो गया, लेकिन यहाँ तक हमने इसको प्रूफ कर दिया कि y two minus two a y one plus a square plus b square y equal to zero. Okay, hence proved. So I hope ये यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी किसी को डाउट है तो मुझसे पूछ सकता है इसके बाद भी, ठीक है। अभी क्योंकि और मैं और ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तो ये बहुत लेंथी हो जाएगा, और इस लेक्चर में इतना ही, ठीक है। बाकी हम जो इसके आगे के क्वेश्चंस हैं उसको नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए ठीक है, thank you so much guys.